रात में सोते समय अगर कान के पास मच्छर भी विनाने लगता है तो अच्छे खासी नेंद भी तूट जाती है मच्छर किसी को भी सुकून से सोने नहीं देते हैं इसके साथ ही मच्छर कई खतनाग बिमारियों जैसे जी का, डेंगु और मलेरिया जैसे बिमारियों का कारण भी बनते हैं मच्छर आसपास फैली गंदगी की वज़ा से पनबते हैं मच्छर मनुश्य के संपर्क में भी आते हैं उन्हें कारता है और उनका खुंड चूसता है आम तोर पर मच्छर सभी लोगों को कारते हैं लेकिन एक शोद से ये बात सामने आई है कि 20% ऐसे लोग भी हैं जो मच्छरों को सबसे ज़्यादा आकरशित करते हैं ऐसे लोगों को मच्छर सबसे पहले अपना शिकार बनाते हैं आज हम आपको बताने जा रहे हैं उन्ही कुछ लोगों के बारे में जिनें मच्छर सबसे ज़्यादा धून धून कर यानि की खोच-खोच कर कारते हैं तो चलिए आपको बताते हैं उन लोगों के बारे में पहला, डार्क कपड़े वाले लोग, सरहरन तया मक्षर सभी लोगों को कानते हैं, ये लोगों की गंद से उनहें अपना शिकारथी बनाते हैं, मक्षर की नजरे बहुत तेज होती हैं, ये दोपहले के बाद लोगों को खोज कर कानते हैं, मच्छर लोगों को उनके कपड़ों से बड़ी असानी से खोज लेते हैं जब आप Dark Color के कपड़े पहनते हैं जैसे की काला, नीला, लाल तो मच्छर आपको असानी से खोज लेते हैं दूसरा जिनका Blood Group O Group का होता है मच्छरों के लिए खुन ही सब कुछ होता है इनके लिए ये अमरित की तरह काम करता है। वयस्क मच्छर खून को प्रोटीन की तरह इस्तमाल करते हैं। वही मादा अंडे देने के लिए खून में मौजूद प्रोटीन से पोशन प्राप्त करती हैं। कुछ ऐसे भी बलड गुरूप होते हैं जो मच्छरों को ज्यादा आकर्शित करते हैं। उन्हीं में से एक है ओवलड गुरूप ओवले लोगों को मच्छर समाने रूप से काटते हैं और इनको ढूंढ़ों कर भी काटते हैं। तीसरा मच्छरों को कारबन डाई आकसाइड गैस करती है आकर्शित। मच्छर 168 फीट की दूरी से भी कारबन awhiley आक्साइड को पैजान लेते इस गयस में मच्छर सबसे ज्यादा आकर्शित होते हैं मनुष्य नाक से अकसीजन नेता है और नाक से ही कार्वन डाय आक्साइड होता है इसी वजा से नाक से कान से पास सबसे ज्यादा दिन विनाते हैं चौथा, गर्मी और पसीने से मच्छर आकर्शित होते हैं गर्मी के दिनों में शरीर से निकरने वाले पसीने से उसरजिन, लैक्टिक एसीड, उरिक एसीड और अमोनिया मच्छरों को आकर्शित करते हैं जिन लोगों को ज़्यादा पसीना आता है, उन लोगों को मच्छर सबसे ज़्यादा कांते हैं। जिम करने वाले, गर्म जगहों पर काम करने वाले या ज़्यादा मेहनत करने वाले लोगों को ज़्यादा पसीना होता है। इसलिए इन्हें मच्छर सबसे ज़्यादा कांते ह पाचवा गर्भ होती मैलाओं को एक शोद में ये बात सामने आई है कि आम मैलाओं के तुल्ला में गर्भ होती मैलाएं सबसे ज़्यादा कारवन डाई आकसाइड गया छोड़ती हैं इसकी वज़ा से मच्छर गर्भ होती मैलाओं की तरह ज्यादा अकर्शित होते हैं इसके आलावा गर्भ होती मैलाओं को पेट आम मैलाओं की अपेच्छा ज्यादा गर्म रहता है इसलिए इससे भी मच्छर इनकी तरह अकर्शित होते हैं और यही वज़ा है जिससे कि मच्छर इन पाच तरह के लोगों को सबसे ज़्यादा ढूंड ढूंड कर काते हैं। Next 9 Spiritual के रिपोर्ट अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या स्कुर्प राइटर तो हम इस संपच करें।